बुरा नहीं मानना, कड़वी और सच्ची बात है तो सही बेटा, क्योंकि अपन ने 18 साल तक Maths को केवल याद किया था, Logic से तो समझा नहीं था। तो अब जब पहली बार Logic से करने जा रहे हैं तो घबराहट होती है। तो जो सच है वो स्वीकार करना है। सहज स्वीकृति में बहुत आनंद है। जब अपन स्वीकार कर लेते ना कि हाँ भैया मेरा Maths का बैकग्राउंड नहीं है, क्या करें यार भैया, हाँ हमने मक्कारी करी है, हाँ हमने Maths को याद किया हुआ है, तो कम से कम दोषारोपण नहीं करते। और जब अपन प्रिटेंड करने की कोशिश करते ना कि बेटा मेरे को Maths बहुत अच्छा आता है और मैं ये इसको ऐसे, और अपन प्रिटेंशन करते, फिर जानबूझ करके कोई ऐसा सवाल पूछते हैं और उस सवाल में अपने कचरे हो जाते हैं, फिर बुरा लगता है। इसकी जगह क्या है, जहाँ सामने वाला चप्पल उतार रहा है वहाँ अपन आसन बिछाते हैं, तो अपना अपमान कोई नहीं कर सकता। चाणक्य बोलते थे, अपमान किसका नहीं हो सकता, सिर्फ उसी व्यक्ति का अपमान नहीं हो सकता। अदरवाइज राजा महाराजा भगवान से लेकर आप कहीं भी चले जाओ, अपमान हुआ है। और अपमान वही व्यक्ति का नहीं हो सकता जो व्यक्ति अपना आसन वहां बिछाता है जहां दूसरे लोग चप्पल उतारते हो। गहरी बात है, थोड़ा समझना बात को। जब अपन ही अपने आप को एकदम अंडर रेट करके चल रहे कि हाँ सर हम नॉन Maths वाले बच्चे, हमको नहीं आता है, माइनस की साइन उधर जाती प्लस क्यों होती है हमको भी नहीं पता है। अच्छा मजे की बात है, Maths वाले को भी नहीं पता है माइनस की साइन उधर जाती है तो प्लस क्यों होती है। अगर किसी से पूछा जाए कि यहाँ पर ये x minus two is equal to five दे के रखा है और माइनस उधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो ऐसा क्यों होता है, तो Maths वाला बोलेगा कि इसका एक रूल है कि माइनस उधर जाएगा तो प्लस होगा। उसने भी बचपन में बहुत सारे वाले Maths वाले बच्चों ने ये रट के रखा हुआ है कि माइनस उधर जाएगा तो प्लस होगा। ओ भाई साहब, माइनस उधर जाके प्लस नहीं होता है। इसके Logic ये है, x minus two is equal to five दे के रखा है, तो हम ऐसी सिचुएशन में x निकालने के लिए दोनों तरफ प्लस टू प्लस टू कर देते हैं, प्लस टू प्लस टू कर देते हैं ताकि हम x को अकेला छोड़ पाएं। इस कारण से ये x की वैल्यू जो है, ये x इधर रह जाती और इधर सेवन हो जाता है। तो ऐसे में समझो बात को। ओ क्या बात कर रहे हो सर, मैं स्वीकार करता हूँ, सहज स्वीकृति, मैं स्वीकार करता हूँ सर, मेरे को ये पता नहीं था, मैंने तो याद कर लिया था। हाँ, 99% Maths वाले बच्चे ये याद ही करते हैं कि माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, बोले ये रूल होता है। और नॉन Maths वाले ने कभी हाथ ऊपर करके पूछ लिया कि सर इसका Logic क्या होता है, तो टीचर भी बोलेगा कि ओ बेटा मेरे से सवाल पूछ रहा है, मजे की बात है, टीचर को भी नहीं पता है, तो वो क्या करेगा, डांट देगा, तुमको इतना घटिया क्वेश्चन नहीं आता, तुम कैसे करोगे, चले जाओ मेरी क्लास से। अरे सच में स्वीकार करो कि हाँ नहीं आता है भाई, माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस टू क्यों होता है, नहीं पता है। Maths वाले, हमने Maths को याद किया था। ऐसा जब स्वीकार करते हो तो तुम्हारा अपमान कैसे कोई करेगा मेरे बांगड़ू, तुम तो अपमान से ऊपर उठ गए ना।
क्योंकि तुमने स्वीकार कर लिया जो सच है, और सच स्वीकार करना साहस का काम है। कायर व्यक्ति सच स्वीकार नहीं कर सकता। मोहनदास करमचंद गांधी, ये बापू का स्टेटमेंट है कि साहस का मतलब ये नहीं होता है कि तोप से जाके भिड़ जाओ। साहस का मतलब होता है कि जब कोई आपके बारे में सच बोले तो आप उसे स्वीकार कर पाओ। और अधिकांश लोग इस मामले में बहुत बड़े कायर होते हैं, वो स्वीकार नहीं कर पाते हैं। समझे? ओ तो अच्छा सर, माइनस की साइन उधर जाती है तो प्लस हो जाती है, मैं समझ गया सर, ये कोई रूल नहीं है, ये तो इसलिए है कि माइनस की साइन उधर जाके प्लस नहीं होती, माइनस टू में प्लस टू करना पड़ता है। और माइनस टू में प्लस टू क्यों करना पड़ता है? ताकि एक्स को खाली छोड़ सके। और ऐसे करते समय फिर राइट हैंड साइड वाली बोलती कि मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा, मुझ में भी प्लस टू करो, तुम इधर कर रहे हो तो मुझमें भी करो, तो उसमें भी हम करते हैं। और जब ऐसा करते हैं तो मेरे दोस्तों वहां से आंसर आता है सेवन। कितनी छोटी सी बात पर कितनी सूक्ष्म, कितनी सही और कितनी सटीक। तो सच स्वीकार करने का साहस चाहिए, और वो साहस मुझे लगता है मेरे बच्चों में है। बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चे बोल भी रहे हैं सर मुझे तो आज मालूम पड़ा ऐसा होता है कि सर, और तेरी मेरे को पता ही नहीं था, ओ ऐसा होता है कि सर मुझे भी नहीं पता था, मुझे भी नहीं पता था। लाइन से बच्चों के कमेंट आ गए, मुझे भी आज ही पता चला। देखो कैसा गेम है ये, खेल कैसा है, कितना सरल, कितना आसान, परंतु कितना मिसकंसेप्ट से उलझा हुआ ये बात आई समझ में। हाँ, तो ऐसा बेटा, नाखून को नाखून को नाखून क्यों बोलते हैं? अरे भाई इसमें खून नहीं होता इसलिए नाखून बोलते हैं। ओ तेरी आज समझ में आया, नाखून को नाखून इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें खून नहीं होता है ना, खून काटो तो कोई खून नहीं निकलता है। इतने सरल होते हैं कंसेप्ट बच्चों। पर कई बार ऐसा होता है हम अपनी अहंकार में, मैं ये, मैं वो, मैं, मैं कैसे मानूं इस बात को और ये करूं, अदरवाइज इतना इजी होता है Maths. समझे मेरी बात को? बस ऐसा कोई हमको सिखाने वाला मिल जाए, ऐसा कहीं सीखने की दृष्टि, अंतर्मन ऐसा हमारा निश्चल और साफ रहे कि हम ये सीख सकें, फिर तो अगर गणित सीख लिए जिसको दुनिया बोलती सबसे कठिन विषय है, तो फिर दुनिया में ऐसा कुछ है नहीं जो आप नहीं समझ सकते। हाँ, ईश्वर ज़रूर है जिसको आप दिमाग से नहीं समझ सकते, वो तो महसूस करने की चीज़ है। बहरहाल ईश्वर भी उतने ही पाक शुद्ध जितना कि गणित है, बस उनको समझने के लिए जरा थोड़ी सी सूक्ष्म बुद्धि चाहिए। वो कहते हैं ना कि मैं दिल में आता हूँ, समझ में नहीं।